Hey friends, welcome to Sunita's cakes and cooking classes. तो आज हम कस्टमाइज टू टीयर केक बनाने जा रहे हैं। पाइनएप्पल फ्लेवर मैं यूज़ कर रही हूँ। तो ये देख सकते हो आप, पानी में मैंने पाइनएप्पल क्रश को डाल के पानी को अच्छे से फ्लेवर वाला बना दिया है एंड इसी पानी से मैं केक को, को सोक कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो आप जैसे कि मेरे हर वीडियोस देखते होंगे तो सोकिंग का ये प्रोसेस जो होता है ना, बहुत ही फ्लेवरफुल होता है, आपके केक में बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाता है। सो यही प्रोसेस से मैं सारा केक कवर करती हूँ हमेशा। आप मेरे अर्लियर वीडियोज़ भी ज़रूर देखिए फ्रेंड्स, एंड न्यू वीडियोज़ के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकॉन को भी आप प्लीज़ क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो बहुत सारे वीडियोज़ ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है फ्रेंड्स, बहुत सारे आप वीडियोज़ देख सकते हो and please like and share ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये हम टू टीयर का केक बना रहे हैं जिसमें हम कस्टमाइजेशन करने वाले हैं। बहुत ही प्यारा सा फर्स्ट बर्थडे केक डेकोरेशन यहाँ पे कर रही हूँ। तो फॉन्डेंट का कुछ एसेंस मैंने बना के रेडी रखा हुआ है। आपको भी अगर इस तरह से कस्टमाइज़ केक का ऑर्डर आए एंड आप फॉन्डेंट के एसेंस बना रहे हो तो आपको अर्लियर इनको बना के रखना है। तो इस तरह से केक के ऑर्डर जो होते हैं ना फ्रेंड्स, आपको लास्ट मोमेंट पे नहीं लेने होते हैं। बहुत टेढ़ी बोलते हैं ना, हेक्टिक हो जाता है फॉन्डेंट के एसेंस को बनाना, उसको आपको ड्राई करना बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो आपको इस तरह के ऑर्डर जो होते हैं उनको आपको एडवांस में टू डेज़ पहले ही लेना होता है। सो इस तरह से यहाँ पे मैंने एक दिन पहले ही फॉन्डेंट के एसेंस को बना के रखा है एंड ये हमारा फ्रेश हम केक बना रहे हैं। तो टू टीयर का केक बना रहे हैं तो मोस्टली बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, मैडम नीचे का टीन कौन से साइज़ का है, ऊपर का टीन कौन से साइज़ का है। तो मैं बता देती हूँ फ्रेंड्स, मैंने जो बॉटम का टीन लिया है वो सेवन इंच का टीन है जिसमें मैं वन एंड हाफ के जी का केक बना रही हूँ एंड जो अपर वाला टीन रहेगा ये मेरा फाइव इंच का टीन है जिसमें मैं हाफ के जी केक बना रही हूँ। तो इस तरह से सेवन एंड फाइव इंच के टीन यूज़ किया है एंड अराउंड टू के जी का केक है ये, नीचे one and half K G and above half K sorry one and half K G नीचे के टीयर में एंड हाफ के जी ऊपर के टीयर में। ओके फ्रेंड्स, क्लियर हो गया होगा आपको डाउट। एंड आपको अगर इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस हो गए, क्वेरीज होगी, तो प्लीज़ मेरे अर्लियर वीडियोस को देखिए जिसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस जो हमारे यूजुअली बहुत सारे स्टूडेंट्स से आते रहते हैं, क्रीम से रिलेटेड हो, गनाश से रिलेटेड हो, स्पॉन्ज से रिलेटेड हो या किसी भी केक रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होते हैं, जो भी क्वेरीज होती है, आपको अर्लियर वीडियोस में डेफिनेटली सॉल्व हो जाएंगी फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर वीडियोस देखिए। Ganache recipe अपलोडेड है, बहुत सारी केक आइसिंग के वीडियोस अपलोडेड, बहुत सारे ट्रेंडिंग केक डेकोरेशंस अपलोडेड किए हुए हैं। सो फ्रेंड आप ज़रूर विजिट कीजिएगा मेरे चैनल को एंड वीडियोस देख लीजिएगा ताकि आपके भी सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे मैं टू टीयर केक बना रही हूँ एंड इस तरह से जो ये मैं नीचे वाला आप देख सकते हो, ये वाला मेरा वन एंड हाफ के जी का बड़ा वाला नीचे वाला बॉटम टीन है। जिस तरह से ये मैंने आइसिंग किया है, सेम वे मैंने ऑलरेडी छोटा केक भी बना के रखने वाली हूँ। एंड ये मैं आपको फुल प्रोसेस नहीं दिखा रही हूँ। जिस तरह से मैंने नीचे वाला बड़ा वाला टिन का आइसिंग किया, सेम वे इस केक को भी मैं आइसिंग करके इसको साइड में रख रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रिज में रखना है इसको, क्रम कोटिंग करके आपको अच्छे से केक को सेट होने देना है। तो ये प्रोसेस मैं फुल नहीं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि अर्लियर आपको बड़े टीन वाला प्रोसेस मैंने दिखा दिया, तो सेम वे छोटे टीन का भी आपको सेम प्रोसेस करना है आइसिंग के लिए। सो इस तरह से जो बड़े केक्स होते हैं ना फ्रेंड, आपको कंपलसरी क्रम कोट करके अच्छे से सेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अगर आ, जो टीयर होते हैं ना एक दूसरे के ऊपर रखते हैं तो ऊपर वाले टीयर का वज़न जो होता है ना वो नीचे वाले टीयर पे ज़्यादा हेवी ना हो जाए, इसलिए आपको केक को अच्छे से सेट कर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड उसी के साथ आपको केक में डॉवल्स डालना है, जिसके वजह से आपका केक बहुत अच्छे से स्टेबल रहेगा, ऊपर वाले टीयर का वज़न नीचे वाला टीयर अच्छे से ले पाएगा। तो डोल्स डालने हैं कंपलसरी, याद रखिएगा। जो नीचे का बेस हमने बनाया हुआ है वन एंड हाफ के जी का, उस केक में आपको कंपलसरी डॉवल्स डाल के आपको केक को अच्छे से फ्रिज में चिल कर लेना है, सेट कर लेना है। तो डॉवल्स डालने का जो प्रोसेस है ना फ्रेंड्स, मेरे से वीडियो बाय मिस्टेक मेरा वीडियो जो है ना पॉज हो गया था, तो वो वाला प्रोसेस यहाँ पे इस वीडियो में नहीं दिखा है। बट अगर आप मेरा अर्लियर वीडियो चेक करोगे तो उसमें डॉवल्स किस तरह से केक में डालना है मैंने दिखाया हुआ है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा अर्लियर वीडियो भी। तो डॉवल्स डालने का जो प्रोसेस है मेरा रह गया है। यहाँ पे मैंने कोम्स यूज़ किए हुए हैं केक के ऊपर डिज़ाइनिंग के लिए। आप अपने हिसाब से कोई भी डेकोरेशन कर सकते हो। मेरे अर्लियर वीडियो में आप देख सकते हो मैंने वेव डिज़ाइनिंग किया है, वो बहुत ही ट्रेंडिंग डिज़ाइन है, वो भी बहुत प्यारा लगता है केक के ऊपर, तो वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे मैंने ये कोम वाला डिज़ाइन केक के ऊपर किया हुआ है। नाउ इसी तरह से सेम वे ये जो छोटा वाला डिज़ाइन किया मैंने केक के ऊपर, सेम वे मैंने बड़े वाले केक के ऊपर भी डिज़ाइन करने वाली हूँ, बट थोड़ा सा इसमें मैं कलर शेड यूज़ करने वाली हूँ। तो कलर शेड यूज़ करके इसके ऊपर बहुत ही प्यारा सा लुक आ जाता है। अभी मैंने यहाँ पे जस्ट वन कलर का शेड यूज़ किया है, आप चाहो तो अपने हिसाब से दो तीन कलर के शेड्स आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, आइसिंग का प्रोसेस, फाइनल आइसिंग का प्रोसेस बहुत सारे वीडियोस में आप देख सकते हो। जिस तरह से मैं आइसिंग कर रही हूँ कंपलसरी ऐसे ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से आइसिंग करो। अगर आपको इस तरह से आइसिंग करना पॉसिबल नहीं हो रहा है तो आप पाइपिंग बैग का यूज़ कर लीजिए। पाइपिंग बैग से आप एक थिन लेयर ऑफ क्रीम का केक के ऊपर कोट कर लीजिएगा एंड then एक जस्ट स्क्रेपर यूज़ करके उसको फिनिशिंग दे दीजिएगा, तो बहुत इजीली वो भी काम हो जाता है। बट क्या होता है ना फ्रेंड्स, हम लोग को ये आदत पड़ चुकी है तो अभी हम लोग पाइपिंग बैग का यूज़ करना सोचते ही नहीं, इसी तरह से हम पूरे केक का आइसिंग करते रहते हैं। तो जैसे ही आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको भी डेफिनेटली ये वाला टेक्निक बहुत ईजी लगने लगेगा, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। दोनों तरीके से प्रैक्टिस कीजिए, आपको जो सुटेबल होता है, कन्वीनियंट होता है, आप लोग यूज़ कर सकते हो।
तो मेरे बहुत सारे वीडियोज़ में आप देखोगे तो मैं इसी तरह से आइसिंग करती हूँ, मैं पाइपिंग बैग का यूज़ करती नहीं हूँ, बट चॉइस रहेगी, जिसको जिस तरह से सूटेबल होता है उस तरह से आप प्रोसेस यूज़ कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो कोम्स का यूज़ कीजिए, स्क्रेपर्स का यूज़ कीजिए फिनिशिंग के लिए, या तो सीधा पैलेट नाइफ से भी फिनिशिंग दे सकते हैं, जिसको जिस तरह से कन्वीनियंट होता है उस तरह से आप लोग कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जैसे कि बताया मैंने शेड यूज़ किया, तो यहाँ पे मैंने जस्ट नॉमिनल पिंक कलर के शेड्स कहीं कहीं पे लगा दिया एंड इसको स्क्रेपर से घुमा दिया, तो आपके केक के ऊपर बहुत ही प्यारा सा इफेक्ट मिल जाता है, कहीं पे डार्क इफेक्ट, कहीं पे लाइट इफेक्ट। तो ये जो होता है ना लुक बहुत प्यारा दिखता है केक के ऊपर। बहुत सारा पूरा क्रीम का एक ही कलर का कोटिंग केक के ऊपर जितना अच्छा नहीं दिखता उतना ये शेडेड वाला बहुत अच्छा दिखता है। सो इस तरह से बहुत सारे केक के ऊपर आप ये वाला टेक्सचर इफेक्ट या तो शेडिंग इफेक्ट कर सकते हो। तो डायरेक्ट कलर शेडिंग इफेक्ट इसे कहा जाता है। बहुत प्यारा लुक आता है, देख सकते हो कितना प्यारा दिख रहा है। नाउ दोनों टीयर्स रेडी है। अब एक दूसरे के ऊपर इसको हमें करना है असेंबल। तो स्टैकिंग के लिए मैंने जैसे बताया आप केक को अच्छे से बहुत चिल कर लीजिएगा, सेट कर लीजिएगा ना। उठाने का बहुत ही आराम से उठाइए, डरिए मत एंड बिंदास एक हाथ से पकड़िए और एक हाथ से पैलेट नाइफ से इसको उठा लीजिए। ठीक है, तो इस तरह से आपको एक के ऊपर एक केक को स्टैक्स करना है। धीरे से पैलेट नाइफ निकाल दीजिए एंड कंपलसरी एक डॉवल डाल दीजिएगा अंदर सेफ्टी के लिए, ताकि आपके लेयर्स हिले ना। तो इस तरह से ये मेरे फॉन्डेंट के एसेंस रेडी है। फर्स्ट Birthday Cake है, बेड बेबी के लिए है। सो एक प्यारी सी डॉल मैंने बना ली है एंड देख सकते हो आप कि मैंने इस तरह से इसको अरेंज कर दिया। नाउ पूरा फॉन्डेंट एसेंस मैं वन बाय वन सारे केक के ऊपर असेंबल कर रही हूँ। बट फ्रेंड्स याद रखिएगा, जब भी आप फॉन्डेंट एसेंस क्रीम केक के ऊपर रखते हो तो उनको अच्छे से पहले तो ड्राई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एसेंस को अर्लियर टू डेज़ अर्लियर बना के रखोगे तो बेस्ट रहेगा। तो ये मेरा प्यारा सा केक बिल्कुल रेडी है। होप आप लोग को अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। सो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.